Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. जैसे इंसान की बॉडी में कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है तो इंसान को वो चीज़ महसूस होती है, चाहे वो एक छोटा सा कांटा ही क्यों ना लगा हो, वैसे ही प्लांट्स में भी होता है। प्लांट्स में अगर कोई प्रॉब्लम है, चाहे जड़ों में हो, चाहे पत्तियों में हो, चाहे तने में हो, यानी स्टेम में या ब्रांचेज में, कहीं भी कोई प्रॉब्लम होगी प्लांट में तो उसकी ग्रोथ पर इफेक्ट पड़ेगा और प्लांट की ग्रोथ या तो स्लो हो जाएगी या उसमें कोई ना कोई कमी रह जाएगी, फ्लावरिंग नहीं होगी या फ्रूटिंग नहीं होगी। तो ऐसे ही हुआ इस प्लांट में। ये रफ लेमन है जो कि कुछ ही दिन पहले हमने आपसे इसकी एयर लेयरिंग शेयर की थी, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिएगा। तो उसमें इन्फेक्शन हो रहा था लेकिन हमने उसको होने दिया क्योंकि हमने ये सोचा कि हमारे व्यूअर्स को दिखाना भी ज़रूरी है। तो स्टार्टिंग में ही हम इसको कंट्रोल कर सकते थे लेकिन हमने इसको ऐसे ही रहने दिया और फिर इसमें इन्फेक्शन स्टार्ट हुआ। ये है लीफ माइनर अटैक, जिसमें पत्तियां मुड़ जाती हैं यानी कर्ल हो जाती हैं और इसमें एक छोटी सी फ्लाई का लार्वा होता है जो कि अंदर ही अंदर पत्तियों को खाता रहता है और उसमें से फ्लाई बनकर फिर उड़ जाती है। तो इसके बारे में, लीफ माइनर के बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो शेयर की हुई है, लेकिन फिर भी आज प्रैक्टिकल आपको दिखाएंगे। तो इसका सबसे अच्छा इलाज यही है कि इन पत्तियों को एक एक करके कट कर दीजिए और अपने गार्डन से दूर फेंक दीजिए। अगर कोई टहनी भी काटनी पड़े यानी कोई ब्रांच आपको कट करनी पड़े तो आप कर सकते हैं। कुछ इस तरह से छोटी-छोटी ब्रांच भी हमने इसमें कट कर दी हैं, जहाँ पर ज़्यादा इन्फेक्शन था तो उस पूरा ही पोर्शन हमने कट कर दिया है। ये परेशानी गुलाब में आ सकती है, नींबू में आ सकती है, मोगरा में आ सकती है, बेला में आ सकती है, किसी भी प्लांट में ये समस्या आ सकती है। गुड़हल में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। कभी भी कोई प्लांट में अगर इस तरह की समस्या आती है, सबसे पहले पत्तियों को कट कर दीजिए। अगर स्टार्टिंग से ही कट कर देंगे, उसको कंट्रोल कर लेंगे तो वो प्लांट शुरू से ही ठीक हो जाएगा। अगर ज़्यादा फैल गया तो फिर परेशानी होगी। तो इस तरह से देखिए, ये पीछे की तरफ से अगर आप पत्तियों को देखेंगे तो पीछे की तरफ से कुछ इस तरह की पत्तियां दिखाई देंगी। तो अभी हमने प्लांट से जितनी भी इन्फेक्टेड लीव्स थी, जो साफ़ सुथरी नहीं थी, उनको हटा दिया है और अब प्लांट कुछ ऐसा है। अगर सारी ही पत्तियां हटानी पड़ जाएं तो भी हटा दीजिए, कोई परेशानी की बात नहीं है। केवल कुछ ही दिन में यानी पाँच से दस दिन से पंद्रह दिन तक, पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके प्लांट पे पत्तियां आ जाएंगी। बाकी ये मौसम पर भी डिपेंड करता है। अगर ग्रोइंग सीजन है तो लगभग सात आठ दिन में ही पत्तियां बनने लगती हैं, नई लीव्स आ जाएंगी। और अगर ग्रोइंग सीज़न नहीं है, मान लीजिए सर्दियां हैं, डोरमेंट सीज़न है, तो भी कोई परेशानी की बात नहीं है क्योंकि सर्दियों में तो वैसे भी पत्तियां झड़ ही जाती हैं और फरवरी मार्च में न्यू लीव्स आ जाएंगी। काफ़ी व्यूअर्स परेशान रहते हैं, कैटरपिलर्स उनकी लीव्स खा जाते हैं, यानी कुछ कीड़े होते हैं जो पत्तियां खा जाते हैं, तो उन्हें ये डर लगता है कि कहीं हमारे प्लांट पे पत्तियां दोबारा आएंगी या नहीं। तो जब प्लांट्स की रूट्स ग्रोथ कर रही हैं, फोकस कर रही हैं अपनी ग्रोथ में, तो पत्तियाँ आ जाएंगी, उसमें आपको परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। हमारे प्लांट पे बीस दिन में फिर से वो हरी भरी पत्तियां आने लगी और आप देख सकते हैं रिजल्ट।
तो इस तरह का रिजल्ट आपसे शेयर करना होता है। हम चाहते तो इसको स्टार्टिंग में ही कंट्रोल कर लेते, एक दो पत्तियां ही इन्फेक्टेड हुई थी उनको कट करके दूर फेंक देते और प्लांट ठीक हो जाता, लेकिन फिर आपको कैसे सीखने के लिए मिलता। देखिए कुछ पत्तियों पे कटिंग है तो ये कैटरपिलर्स जो होते हैं, तितली के लार्वा जो होते हैं, वो ये पत्तियां खाते रहते हैं। आज भी तितली इन पर घूम रही थी तो वो नींबू के पौधों पर अंडे देती रहती है, उनसे कैटरपिलर्स बनते हैं, लार्वा बनते हैं, वो पत्तियां खाते रहते हैं। तो उनको खाने दीजिए, वो कोई नुकसान नहीं करेंगे। या फिर आप उनको अलग से सेव भी कर सकते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया हुआ है। देखिए ये फ्लैशी लीव्स हैं, कितनी अच्छी ग्रीन लीव्स आई हैं निकल कर। तो इस तरह से आपका पौधा फिर से ठीक हो जाएगा। मिट्टी में ज़्यादा नमी ना रखें, उसकी वजह से भी परेशानी हो सकती है फंगल इन्फेक्शन की वजह से। और ये वो प्लांट है जो दो एयर लेयरिंग से हमने पौधे बनाए थे, एक तो हमने गिफ्ट कर दिया था और ये सेकंड प्लांट है। देखिए न्यू शूट भी इसमें छोटी सी आ रही है। हमारे एक व्यूअर ने कल ही कमेंट करके पूछा था कि क्या वो प्लांट आपका चल गया है, तो हमारा ये प्लांट चल गया है और एयर लेयरिंग वाले प्लांट चल जाते हैं, कोई परेशानी नहीं आती है। और हमारा ये जो मदर प्लांट है इस पर भी देखिए न्यू ग्रोथ हो गई है, पत्तियाँ फिर से हरी भरी हो गई हैं और केवल 20 दिन में। और ये तुलसा जी की जो कटिंग हमने लगाई थी इनमें भी ग्रोथ हो गई है। और ये कुछ जो कागजी नींबू हमने आपको दिखाया था, जिसकी हमने शिकंजी यानी लेमनेड बना के भी आपको दिखाया था, तो उसकी हमने अभी कुछ दिन पहले कटिंग कर दी थी। तो उसकी कुछ ये छोटी छोटी कटिंग्स थी जो ग्रो करना तो नहीं था, लेकिन फिर भी हमने ऐसे ही छोटे पॉट में लगा दी थी। तो इसमें कुछ सूख भी गई हैं टहनियाँ, कुछ हरी हैं और कुछ में पत्तियाँ आ गई हैं। नींबू को आप बीज से, कटिंग से, एयर लेयरिंग से हर तरह से ग्रो कर सकते हैं। फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आता है तो ज़रूर पूछें। और कभी भी किसी प्लांट में लीव्स में यानी पत्तियों में इन्फेक्शन हो तो इस तरह से आप ठीक कर सकते हैं। किसी दवाई की ज़रूरत नहीं है, कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है। Thank you.